Hello student, I am Arohi Rani and welcome to our YouTube channel Eternity Learning Tutorial. आज हम लोग करेंगे class nine chapter number one matter in our surrounding. तो चैप्टर का नाम सुनते ही हमारे माइंड में क्वेश्चन आता है कि मैटर होता क्या है, what is matter. Means matter अगर डेफिनेशन से देखें तो anything that occupies space and has mass is called matter. मतलब दुनिया का हर एक ऐसा वस्तु जिसका कोई ना कोई मास हो, मीन्स उसका कोई ना कोई वेट हो और वो कुछ ना कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करता है, उसे हम लोग मैटर बोल सकते हैं। एग्जाम्पल है air, water, book, pen, tree, human etcetera. यहाँ तक कि मैं भी एक क्या हूँ, मैटर हूँ, क्योंकि मेरा खुद का भी कुछ ना कुछ मास है और मैं भी जहाँ पे बैठी हूँ उतना दूर का स्पेस को ऑक्यूपाई की हूँ। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं एयर। तो एयर भी मैटर है क्योंकि एयर को अगर हम लोग बैलून में डालते हैं तो वो बैलून फूलता है, मीन्स जो एयर है वो बैलून तक का स्पेस को कवर कर रहा है, तो बैलून भी क्या है, मैटर है। नेक्स्ट अगर हम लोग एग्जाम्पल लेते हो तो ये फ़ोन, इस फ़ोन का भी अपना कुछ ना कुछ मास है। अगर ये फ़ोन को हम अपने हथेली पे रखते हैं तो ये इतना दूर का स्पेस को ऑक्यूपाई किया है, मीन्स ये भी क्या है, मैटर है। मतलब सीधा लैंग्वेज में समझे तो दुनिया में हर एक ऐसा चीज़ जिसका कुछ ना कुछ वेट होता है और वो कोई ना कोई स्पेस ऑक्यूपाई करता है, उसे हम लोग मैटर कहते हैं। नेक्स्ट है matter is made up of very small particle. जितने भी मैटर होते हैं ना वो बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं जिसे एटम्स बोलते हैं। Matter in the form of five basic element that पंच तत्व। मतलब बोला गया है, पुराने जो फिलोसफर्स थे वो बोले थे कि जितने भी मैटर है ना, चाहे वो लिविंग थिंग हो या नॉन लिविंग थिंग हो, वो बेसिकली पांच चीज़ों से मिलकर बना है, air, earth, fire, sky and water. लेकिन धी-, जैसे धीरे धीरे समय बढ़ता गया वैसे ही पता चला कि जितने भी मैटर्स हैं ना वो बहुत छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हैं, जिसे उन्होंने एटम्स का नाम दिया। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में देखते हैं इसका कैरेक्टरिस्टिक्स। तो फर्स्ट कैरेक्टर क्या है कि particles of matter have space between them. मतलब जितने भी मैटर्स के पार्टिकल है वो उस पार्टिकल्स के बीच में स्पेस होता है, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो या गैस हो, कुछ ना कुछ स्पेस हमेशा होता है। आइए एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू इस स्पेस को हम लोग समझते हैं कि किसी भी पार्टिकल में स्पेस कैसे होता है। मैंने एक ग्लास लिया और उसमें थोड़ा सा हम लोग पानी डाल देंगे। अब जहाँ तक पानी है वहाँ तक हम लोग मार्क कर लेते हैं किसी भी चीज़ से। चलिए लीजिए, मैंने मार्क कर दिया जहाँ तक पानी है। अब इस पे हम लोग एक स्पून नम सॉल्ट डालते हैं और उसको अच्छे से मिलाते हैं, मिक्स करते हैं।
देखिए इसमें जो सॉल्ट है ना वाटर में वो पूरी तरह से डिज़ोल्व हो चुका है। अब ये गौर कीजिए कि पानी हम जहाँ तक मार्क किए थे वाटर में वो मार्क एकदम वहीं तक है। पान जो वाटर है वो ना ही इंक्रीज़ हुआ और ना ही डिक्रीज़ हुआ। इससे ये पता चलता है कि जो वाटर के पार्टिकल्स है ना उसके बीच में स्पेस है जहाँ वो सॉल्ट पूरी तरह से डिज़ोल्व हो चुका है। तो इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू मतलब उसका रिज़ल्ट यही निकलता है कि जितने भी मैटर्स के पार्टिकल होते हैं ना उसमें स्पेस होता है। जैसे कि हम लोग चीनी दूध पीते हैं तो मिल्क में हम लोग शुगर को डिज़ोल्व करते हैं तो चीनी उसमें पूरी तरह से डिज़ोल्व हो जाता है। मीन्स मिल्क में भी स्पेस है जिसके कारण जो शुगर है वो उसमें डिज़ोल्व हो पाया है। अब हम लोग देखते हैं the space between particle minimum in solid. Solid में जो स्पेस होता है पार्टिकल का वो बहुत कम होता है लिक्विड के कंपैरिजन में, और सबसे ज़्यादा स्पेस होता है गैस में। सबसे ज़्यादा स्पेस किसमें होता है? गैस में। यहाँ पे मैंने लिख दिया था the space between particle minimum in solid, intermediate in liquid and maximum in gases. Gases में बहुत ज़्यादा होता है। अब नेक्स्ट इसका हम लोग कैरेक्टर देखते हैं। नेक्स्ट है particles are continuously moving. Matter के जितने भी पार्टिकल्स होते हैं ना वो कंटिन्यूअसली मूव करते रहते हैं, हमें दिखाई नहीं देता है लेकिन वो क्या करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। That is they possess kinetic energy. If temperature increase particle move fast. किसी भी चीज़ का अगर हम लोग टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो उसका जो पार्टिकल्स होता है ना वो बहुत तेज़ी से मूव करता है। The movement of particle in solid has less, intermediate in liquid and faster in gas. इसमें भी वही कि जो मूवमेंट होता है पार्टिकल का वो सॉलिड में कम होता है, लिक्विड में सॉलिड से थोड़ा ज़्यादा और होता है और गैस में तो बहुत ही ज़्यादा होता है। आइए एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू इसे हम लोग समझते हैं। तो मैंने एक ग्लास लिया, अब उसमें वाटर डालते हैं। अब इसमें दो से तीन ड्रॉप इंक डालते हैं। इसे हिलाते नहीं है, ऐसे ही छोड़ देते हैं। आप देख रहे हैं कि जो इंक है वो वाटर में पूरी तरह से डिज़ोल्व हो चुका है। मीन्स कि जो पार्टिकल है वाटर के वो मूव कर रहे थे, जिसके कारण इंक उसमें यूनिफॉर्मली मिक्स हो गया। तो इससे यही पता चलता है कि जितने भी मैटर्स के पार्टिकल है वो कंटिन्यूअसली मूव करता है। तो हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये देख लिया कि जितने भी मैटर्स के पार्टिकल होते हैं वो कंटिन्यूअसली क्या करते हैं, मूव करते हैं। अब थर्ड इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है कि पार्टिकल्स अट्रैक्ट ईच अदर। जितने भी मैटर्स के पार्टिकल होते हैं ना वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं।
The force of attraction between particle minimum in solid, intermediate in liquid and maximum in gas. जो गैस में होता है ना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है और कम उससे गैस से कम होता है लिक्विड में और सबसे ज़्यादा कम होता है सॉलिड में। तो हम लोग मतलब एक एग्जाम्पल के थ्रू इसे समझते हैं। जैसे कि हम लोगों ने टैप को ओपन किया, जो नल होता है और उससे वो पानी लगातार गिरने लगा। उसके बाद इसे हम लोग फिंगर से क्रॉस करने का कोशिश करते हैं तो पानी थोड़ा सा जो वाटर है हल्का सा क्रॉस होता है, फिर वापस में फिंगर हटा देते हैं, वो वापस में पूरी तरह से फिर से एक धारा में वो मिल जाता है। इससे मतलब ये पता चल रहा है कि जो वाटर के पार्टिकल है ना वो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, आपस में एक दूसरे को खींच रहे हैं। तो ये मेनली तीन कैरेक्टर था मैटर्स के पार्टिकल के बारे में जो इम्पॉर्टेंट है। चलिए अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको किसी भी चीज़ में कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट में आप ज़रूर मैसेज करें कि अगर किसी टॉपिक में भी आपको कोई डाउट हो रहा है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि मैम मुझे ये टॉपिक समझ में नहीं आ रहा, मैं फिर से उसे आपको बताने की कोशिश करूँगी। चलिए ठीक है, थैंक यू.